तो मेरे भाई इसमें मैं आपके नेक्स्ट comment का जवाब देता हूँ। अभी मैं hostel आया हुआ हूँ मेरे, जो कि ऐसा बन रहा है, सब व्यूअर्स ये चीज़ देखे भी और इस comment का जवाब सुने। देखिए सर, बात ऐसी है कि अगर आपको बिलीव नहीं है कि एक लाख चालीस हज़ार में आ रही है, तो मैं ओ एल एक्स का अभी रिसेंटली मैंने सर्च किया, उसमें भी मिनिमम से मिनिमम जो टाटा सुपर एस, जो भी अगर कोई सर्च करना चाहे, टाटा सुपर एस गाड़ी अभी कितने में आ रही है आप पता करें, सेकेंड हैंड कितने में आ रही है ये भी पता करें। मिनिमम से मिनिमम भी दो ढाई लाख रुपए में लोग बेच रहे हैं। फिर भी अगर ये मतलब ये एक चालीस में मैंने कैसे खरीदी, खरीदने वाले के नंबर मेरे पास है, हम चल के उससे बात कर सकते हैं। आपको तो मैं आपको नंबर दे देता हूँ, आप बात कर लो, आपको पता चल जाएगी उसने मुझे कितने में बेची। गाड़ी मुझे पड़ी थी दो पैंसठ में। उसके बाद आ, उस पर मैंने खर्चा किया वो तो है, पर जब मैंने गाड़ी बेची, आप बिलीव करें या ना करें, उसके नंबर भी मेरे पास है, आप उसे पूछ सकते हो। केवल एक लाख रुपए उसने मुझे दिया, हंड्रेड एंड वन परसेंट एक लाख। अगर वो उस चीज़ से मुकरता है तो मैं बता दूँ, क्योंकि मेरे पास लिखा पड़ी भी पड़ी है उसकी। तो ऐसा तो सिर्फ गाड़ी गाड़ी में ही इतना हो गया है। दूसरा कैनोपी का बोल रहे हो तो कैनोपी तो ऑलरेडी मेरे पास ही पड़ी है। चलो आपकी तरफ से मानते हैं कि अड़तीस सौ भी आए तो भी वो सोलह हज़ार की कैनोपी, अब इसका तो क्या अपने पास बिल नहीं है, इसलिए इस पर डिबेट हो नहीं सकती। पर तो भी आपके हिसाब से अगर चौदह भी मानूं तो चौदह में से ये निकालो तो भी दस हज़ार मेरा तो नुकसान था ना, तो ये प्रॉफिट कहाँ से हुआ? और मैं रो नहीं रहा हूँ यार, मैं सिर्फ क्लियर कर रहा हूँ कि आप जो अंदर गलतफहमी पाल रहे हो वो निकालो यार। मैं किसी के खिलाफ नहीं हूँ, मैं कुछ भी नहीं चाहता आपसे कि ऐसा करो मेरे लिए वैसा करो, ऐसा कुछ नहीं। हम सिर्फ ये चाहते हैं लेडीज़ से इज्जत से बात करें और थोड़ा ऐसा बना के रखो यार, हम आपके दुश्मन नहीं हैं। आप क्या पैसे या मैंने किया मैंने किया ये वो ये देखो अच्छा नहीं लगता है। अपने कितने साल साथ रहे, हम इस बारे में बिल्कुल भी ऐसा नहीं है कि हमें कोई दुश्मनी निकालनी है, हमें आपको नीचा दिखाना है वगैरह, ऐसा कुछ नहीं है मेरे भाई। बात सिर्फ इतनी है कि थोड़ा समझ रहे हो ना आप, लिहाज से रहें यार, ध्यान रखें बस। मुझे इतना गुस्सा आया कि यार आप लेडीज से ऐसा बात करोगे तो आप सोचो। ये नॉर्मल प्रक्रिया थी और ये इस comment का जवाब है, ठीक है। और एक बात ये है कि वो गाड़ी मैंने चार महीने के लिए नहीं रखी मेरे भाई। उस गाड़ी के मैंने ना रेंट, वो जो अपन सभा भवन में जो रेंट देता हूँ ना, उस रेंट के हिसाब से भी कम से कम छः सात महीने तो वहाँ पड़ी रही। उसके बाद मैंने कुछ टाइम बाहर रखने की कोशिश की, रोड वो चौराहे के ऊपर, आपको वो भी पता हो। और एक साल कब निकला कुछ आपको पता नहीं चला, लेकिन एक डेढ़ साल बाद उस गाड़ी को मैंने भंगार में के रूप में ही बेचा है भाई। मैंने सच में उससे पैसे नहीं कमाए, मैंने कोशिश बहुत की थी। एक बार वो गणपति वाला भी सीन अगर आपको याद हो तो गणपति वाले में मैंने आपको नहीं गाड़ी वो दी थी, उस गाड़ी का क्या हालत हुआ आपको पता है। उस समय के बाद उसमें सत्रह हज़ार का खर्चा आया था। एक बार उसका रेडिएटर वगैरह पानी मिक्स हो गया, फिर वो सही करवाया, उसके बाद और खर्चा आया। वो जब वो मैंने गणपति विसर्जन पर तो ऐसे ही दी थी ना, उसमें तो कुछ नहीं। उसमें भी आपने क्या किया पता है आपको, याद है कि मैं इसमें ये शेयर करूँ, वो शेयर नहीं करूँगा, लेकिन आपको याद तो है ना उस समय, उस समय भी मेरे साथ कैसा हुआ, अध बीच में लटक गया था ना मैं तो, गाड़ी भी वहीं रह गई थी, आप तो अपने बातों से मुकर गए थे। फिर।